आज का ये वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। इस वीडियो के अंदर हम RCCB की मिली ampere रेटिंग को कैसे सेलेक्ट किया जाता है इसके ऊपर बात करेंगे। दोस्तों जब भी आप किसी RCCB को देखते हो तो आपको हमेशा RCCB के ऊपर दो तरीके की रेटिंग देखने को मिलती है। जैसे आपको यहाँ पे दिख रही है, एक यहाँ पे लिखा है 25 ampere लेकिन साथ में लिखा है 30 मिली ampere. जबकि अगर आप दूसरी RCCB में देखोगे तो यहाँ लिखा है 25 ampere लेकिन इसके साथ में 100 मिली ampere लिखा है। मतलब यह दोनों RCCB 25 ampere की है लेकिन इसके साथ में एक 30 मिली ampere की है जबकि दूसरी 100 मिली ampere की है। तो आखिर यह 30 मिली ampere और 100 मिली ampere क्या है, इसी के ऊपर हम बात करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहली चीज तो आपको यह ध्यान होनी चाहिए कि जो भी हमारी RCCB होती है, इस RCCB में दो टाइप की रेटिंग क्यों है। तो इसमें जो हमारी ये पहले वाली रेटिंग है जो कि यहाँ पे 25 ampere लिखा हुआ है, यह हमारे इस बात को बताती है कि इस RCCB को आप कितने लोड पर जोड़ सकते हो। और यह 25 ampere की हम लगाएंगे, 40 ampere की लगाएंगे या कितने ampere की लगाएंगे, इसको हम कैसे डिसाइड करते हैं। तो यह सेम रेटिंग हम जब से MCB को सिलेक्ट करते हैं ना, सेम वैसे ही इसका भी सिलेक्शन किया जाता है। अगर आपको जहां पे कहीं पे RCCB लगानी है और वहां पर पहले से MCB लग रही है तो उस MCB की आप रेटिंग देख सकते हो। आप देख सकते हो MCB पहले से अगर 16 ampere की लग रही है तो आप 16 ampere की RCCB को लगा सकते हो। लेकिन RCCB को पूरी तरीके से कैसे सेलेक्ट किया जाता है इसके ऊपर मैंने एक और डिटेल वीडियो बना रखा है, आप वो वीडियो भी देख सकते हो। अभी हम हमारे अगले टॉपिक के ऊपर आ जाते हैं कि आखिरकार ये जो दूसरी ampere रेटिंग है, यह ampere रेटिंग क्या है और हमें कौन से ampere रेटिंग की हमारी RCCB को लाना है। तो दोस्तों सबसे पहली चीज, ये दूसरी ampere रेटिंग होती है, इसे हम बोलते हैं RCCB की सेंसिटिविटी रेंज। मतलब कि हमारी जो ये RCCB है, ये RCCB कितनी सेंसिटिव है उस चीज को हमारी ये दूसरी रेटिंग बताती है। अभी आपको एक बात यह क्लियर होनी चाहिए कि जो RCCB की सेंसिटिविटी रेंज होती है ये सिर्फ तीन टाइप की आपको देखने को मिलेगी। मतलब कि आपको मार्केट में सिर्फ 30 मिली ampere, 100 मिली ampere और 300 मिली ampere, इन तीनों टाइप की ही RCCB की सेंसिटिविटी रेंज देखने को मिलेगी। लेकिन अब सभी के मन में एक अगला सवाल यह आएगा कि आखिरकार इनमें से कौन सी हम RCCB लेके आए, और यह क्वेश्चन आपसे इंटरव्यू में भी पूछा जा सकता है। तो दोस्तों अगर हम सबसे पहले बात करें 30 मिली ampere की, तो 30 मिली ampere सेंसिटिविटी रेंज वाली RCCB को उस जगह लगाया जाता है जहां पर हमारा जो लोड है उस लोड का डायरेक्ट टच ह्यूमन के साथ में होता है। जैसे कि हमारे घर के अंदर, हमारे घर के अंदर आप देखेंगे हमारा जो फ्रिज है, हमारी वॉशिंग मशीन है, हमारी टीवी, इन सब का हम डायरेक्ट टच कर रहे होते हैं। तो ऐसी जगह जहां पर ह्यूमन का बार बार लोड पे डायरेक्ट टच लगता है उन जगह पर हम 30 मिली ampere की सेंसिटिविटी रेंज वाली RCCB को लगाते हैं। 30 मिली ampere की सेंसिटिविटी रेंज वाली RCCB लगाने का फायदा ये रहता है, यह जो RCCB होती है यह काफी ज्यादा सेंसिटिव RCCB होती है। मतलब कि हमारा जो सप्लाई वायर है, जो वायर है जिसमें हमारा करंट फ्लो हो रहा है, अगर उस वायर से थोड़ा सा भी करंट leakage हो जाएगा किसी उपकरण की बॉडी में या वॉल में कहीं पे भी अगर थोड़ा भी करंट leakage हो जाएगा तो उस केस में ये RCCB तुरंत ट्रिप कर जाती है। तो इसी वजह से इस RCCB को हाई सेंसिटिव RCCB कहा जाता है और इसका मेनली उपयोग उस जगह किया जाता है जहां पर हमें ज्यादा इलेक्ट्रिकल शॉक से प्रोटेक्शन चाहिए होती है। उदाहरण के तौर पे आप आपके घरों के अंदर देखोगे तो आपको मैक्सिमम तौर पे 30 मिली ampere की ही RCCB देखने को मिलेगी। इसके बाद में दोस्तों सेकंड बात करें 100 मिली ampere RCCB कहाँ लगी होती है, तो दोस्तों 100 मिली ampere की जो RCCB होती है, इसका भी उपयोग आप कई बार घरों के अंदर देखोगे। वैसे अगर आप इसका मेन यूज की बात करो कि अगर आपसे कभी इंटरव्यू में पूछा जाए कि इसका कहाँ उपयोग होता है 100 मिली ampere RCCB का, तो इसका उपयोग ऐसी जगह किया जाता है जहां पर हमारा जो लोड है उस लोड में पहले से इनहेरेंट leakage करंट है। तो हमारे जो डिजिटल डिवाइसेस होते हैं जैसे हमारे लैपटॉप हो गए, इन सभी के अंदर पहले से ही थोड़ा सा leakage करंट होता है और वह जो परमानेंट जो leakage करंट थोड़ा रहता है उसे हम इनहेरेंट leakage करंट बोलते हैं। तो ऐसी जगह जहां पर काफी सारे डिजिटल डिवाइस का उपयोग हो रहा है, जो हमारे कॉल सेंटर होते हैं, डाटा सेंटर होते हैं, IT park होते हैं, तो इन सभी जगह कई सारे हमारे डिजिटल डिवाइस लगे होते हैं। हमारे घरों में भी हम लैपटॉप का उपयोग करते हैं लेकिन वो हमारे गिनती के होते हैं। लेकिन अगर आप किसी डाटा सेंटर के अंदर जाकर देखोगे तो वहां पर कई सारे कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है। तो ऐसी जगह जहां पर कई सारे डिजिटल डिवाइस का उपयोग हो रहा है तो वहां पर जो हम मैक्सिमम तौर पे जो RCCB को लगाते हैं वो हमारी 100 मिली ampere की सेंसिटिव रेंज वाली RCCB को लगाते हैं। इसके बाद में दोस्तों लास्ट और थर्ड टाइप की RCCB जो होती है वो होती है हमारे 300 मिली ampere की। यह 300 मिली ampere सेंसिटिव रेंज वाली RCCB का उपयोग काफी कम देखने को मिलेगा, लेकिन अगर आप कभी इंडस्ट्री के अंदर जाके देखोगे, जो हमारी मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री हो गई या फिर आप किसी होटल में जाके देखोगे तो ऐसी जगह पर आपको ये 300 मिली ampere की RCCB देखने को मिलेगी। ऐसा इस वजह से क्योंकि इस RCCB का उपयोग हमारा जहां पे भी फायर प्रोटेक्शन हो रही है वहां पर आपको सिर्फ यही 300 मिली ampere सेंसिटिव रेंज वाली RCCB देखने को मिलेगी। इसके अलावा कई सारे जो हैवी इक्विपमेंट इंडस्ट्री के अंदर लगे होते हैं जिनमें leakage करंट ऑलरेडी होता है, जैसे कि आप वेल्डिंग मशीन को देखोगे या फिर हमारी जो कटिंग मशीन होती है या फिर जो बड़ी बड़ी जो मशीनें होती है वहां पर उन मशीन के अंदर थोड़ा leakage करंट हमेशा रहता है। तो इस वजह से उन हैवी इक्विपमेंट के साथ में हम 300 मिली ampere सेंसिटिव रेंज वाली RCCB का उपयोग कर रहे होते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ छोटा सा वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल साबित हुआ होगा। आपको यह वीडियो कैसा लगा प्लीज वीडियो को लाइक करके जरूर बताएं। दोस्तों अगर आपको RCCB के बारे में और भी डिटेल में जानना है कि ये कैसे काम करती है तो एक RCCB पे डिटेल वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ। वह वीडियो आपको आपकी स्क्रीन के राइट साइड में दिख रहा होगा, आप वहां से वो वीडियो देख सकते हो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज वीडियो को लाइक करके बताएं। अगर आपको कोई भी सवाल इस वीडियो के प्रति अवेलेबल आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।